प्यारे बच्चों, आप सभी लॉकडाउन के कारण अपने अपने घरों में हैं। ऐसे समय में हम लेकर आए हैं आपके लिए Digi-SATH कार्यक्रम। इसके माध्यम से आप प्रत्येक दिन सोमवार से शुक्रवार तक पूर्वाह्न 10 से 12 तथा अपराह्न 1 से 2 बजे तक अपने अपने कक्षाओं के अनुरूप कार्यक्रम देख सकेंगे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग, झारखंड। जोहार, जेसीईआरटी की डिजिटल शाला में आपका स्वागत है। आज के सत्र में हम कक्षा 6 के गणित विषय के पाठ सार्व Gunankhand और सार्व गुणज के बारे में जानेंगे।
बच्चों नमस्कार। पिछली बार हमने संख्याओं के साथ खेलना पाठ में आपसे बहुत सी बातों का जिक्र किया था। Gunankhand निकालना, गुणज निकालना और भी संख्याओं के बारे में हमने चर्चा की थी। आज हम सार्व Gunankhand, सार्व गुणज, महत्तम समापवर्तक, लघुत्तम समापवर्त ऐसी बहुत सी चीज़ों का जिक्र करेंगे जो आने वाले दिनों में आपके लिए बहुत सहायक सिद्ध होंगे। तो चलिए हम संख्याओं के साथ खेलने का जो प्रक्रिया शुरू किए थे उस प्रक्रिया को जारी रखते हुए आज की पढ़ाई शुरू करते हैं। चलिए तो सार्व Gunankhand को समझते हैं। दो संख्याएं हमने ली, 6 और 8। अब उनका Gunankhand निकालते हैं। 6 का Gunankhand क्या होगा? 6 का Gunankhand होगा 1, 2, 3 और 6। इसी तरह 8 का Gunankhand क्या होगा? 8 का Gunankhand होगा 1, 2, 4 और 8। आप देख रहे हैं कि 1 और 2 दो ऐसी संख्याएं हैं जो संख्या 6 और 8 दोनों के Gunankhand हैं, इसलिए हम 1 और 2 को संख्या 6 और 8 का सार्व Gunankhand कहेंगे। तो मैं समझता हूं कि सार्व Gunankhand किसे कहेंगे ये समझ आप विकसित कर लिए हैं। आइए अब एक प्रश्न हल करते हैं। प्रश्न ये है कि 20 और 28 के सार्व Gunankhand क्या है। मैंने अभी-अभी सार्व Gunankhand को परिभाषित किया था।
अब उसी के आधार पे आपको ये प्रश्न दिया गया है कि 20 और 28 के सार गुणनखंड क्या है। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे? आप सबसे पहले 20 के गुणनखंड पता करेंगे। तो 20 के गुणनखंड क्या क्या होंगे? 20 के गुणनखंड होंगे एक, दो, चार, पाँच, दस और 20। इसी तरह 28 के गुणनखंड क्या होंगे? एक, दो, चार, सात, चौदह और 28। अब देखिए, ये दोनों गुणनखंडों में आपको दिखाई दे रहा है कि एक, दो और चार संख्या 20 और 28 दोनों के गुणनखंड है। एक, दो और चार संख्या 20 और 28 दोनों के गुणनखंड हैं, इसलिए एक, दो और चार संख्या 20 और 28 के सार गुणनखंड हैं। हमने सार गुणनखंड को समझा। अब आइए हम सार गुणज को समझते हैं। चलिए दो संख्याएं तीन और छह लेते हैं और दोनों का गुणज निकालते हैं। तीन के गुणज क्या क्या होंगे? तीन के गुणज होंगे तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, अठारह। इसी तरह छः के गुणज क्या क्या होंगे? छः के गुणज होंगे छः, बारह, अठारह, चौबीस, तीस, छत्तीस। इस तरह से आगे बढ़ते जाएंगे। आप देख रहे हैं कि छः, बारह और अठारह दोनों संख्याओं के गुणज हैं। मतलब छः, बारह और अठारह तीन के भी गुणज हैं और छः के भी गुणज हैं। अगर हम दोनों संख्याओं के और गुणज लेते जाएंगे तो इसमें और भी बहुत सी संख्याएं जुड़ती जाएंगी जो दोनों संख्याओं के गुणज होंगे। अतः छः, बारह और अठारह दोनों संख्याएं तीन और छः के सार गुणज हैं। अब आप अपनी समझ बढ़ाने के लिए आठ और बारह के सार गुणज निकालिए। हमने सार गुणनखंड को समझा, सार गुणज को समझा। आइए अब हम समझते हैं कि महत्तम समापवर्तक क्या है। हम दो संख्याओं का सार गुणनखंड ज्ञात करना सीख चुके हैं। अब हम इन सार गुणनखंडों में सबसे बड़ा गुणनखंड ज्ञात करेंगे। हमने शुरुआत में ही सार गुणनखंडों को ज्ञात करने की विधि समझी थी। अब उसी विधि को आधार बनाकर हम यहाँ पे महत्तम समापवर्तक को समझने वाले हैं।
दस और चौदह के सार्व गुणनखंड क्या है? चलिए पहले दोनों का गुणनखंड निकालते हैं। दस के गुणनखंड क्या हैं? ये हैं एक, दो, पाँच और दस। इसी तरह चौदह के गुणनखंड क्या है? ये हैं एक, दो, सात और चौदह। स्पष्ट है कि सार्व गुणनखंड एक और दो है। क्या स्पष्ट है? दोनों संख्याओं के गुणनखंडों को देखिए तो दोनों संख्याओं में एक और दो कॉमन है, यानी एक और दो सार्व गुणनखंड हैं। और जब हम सार्व गुणनखंड निकाल लिए तो अब महत्तम समापवर्तक निकालने के लिए हम ये पता करेंगे कि इन सार्व गुणनखंडों में सबसे बड़ा कौन है। सबसे बड़ा कौन है? सबसे बड़ा दो है।
यहाँ हम दो को संख्या दस और चौदह का महत्तम समापवर्तक कहेंगे।
आइए एक अन्य उदाहरण लेते हैं। बारह, अठारह और चौबीस का हमें महत्तम समापवर्तक निकालना है। तो पहले हम इनके सार्व गुणनखंड निकालेंगे और उनमें जो सबसे बड़ी संख्या होगी वही तीनों संख्याओं का महत्तम समापवर्तक होगा। आइए देखते हैं। बारह के गुणनखंड क्या है? ये हैं एक, दो, तीन, चार, छः और बारह। अठारह के गुणनखंड क्या है? ये है एक, दो, तीन, छः, नौ और अठारह। चौबीस के गुणनखंड हैं एक, दो, तीन, चार, छः, आठ, बारह और चौबीस। अब हम तीनों संख्याओं का गुणनखंड निकाल लिए। अब हमें निकालना है कि तीनों संख्याओं का सार गुणनखंड कौन-कौन से हैं। तो सार गुणनखंड कौन-कौन से हैं? देखिए, एक, दो, तीन और छः। एक, दो, तीन और छः तीनों संख्याओं के सार गुणनखंड हैं और इन सब में सबसे बड़ा सार गुणनखंड क्या है? सबसे बड़ा है छः, अर्थात बारह, अठारह और चौबीस का महत्तम समापवर्तक क्या होगा? छः होगा। हमने अब तक जो उदाहरण लिए उनके आधार पर हम महत्तम समापवर्तक को इस प्रकार परिभाषित करते हैं। अभी हमने महत्तम समापवर्तक को उदाहरणों से समझा था। अब आइए इसको परिभाषित कैसे करते हैं उसे समझते हैं। तो परिभाषित हम कुछ इस प्रकार से करते हैं। दो या दो से अधिक दी हुई संख्याओं का सबसे बड़ा सार गुणनखंड उन संख्याओं का महत्तम समापवर्तक कहलाता है। अंग्रेजी में इसे हम हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कहते हैं। इसे संक्षेप में म या एच सी एफ भी लिखते हैं। इसे महत्तम सार्वभाजक या ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर या जी सी डी भी कहा जाता है। महत्तम समापवर्तक निकालने की एक और विधि है, जिसे हम अभाज्य गुणनखंड विधि के रूप में जानते हैं। आइए इसे भी उदाहरण से समझते हैं। मान लीजिए हमें 36 और 48 का मस निकालना है, तो हम इसे ऐसे निकालेंगे। सबसे पहले हम 36 और 48 का अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। आप देख रहे हैं कि हमने 36 और 48 का गुणनखंडन करते हुए उनके अभाज्य गुणनखंडों को लिखा है। देख रहे हैं 36 बराबर दो गुना दो गुना तीन गुना तीन। इसी तरह 48 बराबर दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना तीन। गौर से देखिए, दोनों में सार गुणनखंड दो दो बार आ रहा है। सार गुणनखंड दो कितनी बार आ रहा है? दो बार आ रहा है और तीन एक बार आ रहा है। तो दोनों संख्याओं का मसा क्या होगा? दो गुना दो गुना तीन, अर्थात बारह। चलिए अब आप कुछ प्रश्नों को हल कीजिए। प्रश्न स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। इस तरह हमने देखा कि अभाज्य गुणनखंड विधि तीन चरणों में संपन्न होती है। पहला चरण है, दी हुई संख्याओं में से प्रत्येक का अभाज्य गुणनखंड लिखिए। दूसरा चरण है, सभी गुणनखंडों में से सार्व गुणनखंड निकालिए और जब सभी का गुणनखंड निकाल लेंगे तो उनमें से सार्व गुणनखंड को हम निकालेंगे। और तीसरा चरण में मस को प्राप्त करने के लिए इन सार गुणनखंडों को गुणा करेंगे। आइए मस निकालने की विभाजन विधि से भी अवगत होते हैं। मान लीजिए आपको विभाजन विधि से 27 और तिरसठ का मस ज्ञात करना है, तो हम 27 से तिरसठ को भाग देंगे, फिर जो शेष बचेगा उससे 27 को भाग देंगे। आइए देखें ऐसा करने से क्या होता है। आप देख रहे हैं तिरसठ को 27 से भाग दिया गया, शेष कितना बचा? 9 बचा। फिर 9 से 27 को भाग दिया गया, यानी जो शेष बचा उससे हम 27 को भाग दे रहे हैं। और लास्ट में क्या हुआ, जब हमने 9 से 27 को भाग दिया तो शेष कितना बचा? शून्य।
आपने देखा, जब दो संख्याओं का मस विभाजन विधि से निकालनी हो तो सबसे पहले हम छोटी संख्या से बड़ी संख्या को भाग देते हैं। इसमें हम यह देखते हैं कि वह अंतिम संख्या कौन है जिससे भाग देने पर शेष शून्य आ जाता है, और यही संख्या जिससे भाग देने पर शेष शून्य आ जाता है संख्याओं का मस होता है। उपरोक्त उदाहरण में हमने छोटी संख्या 27 से बड़ी संख्या तिरसठ को भाग दिया। 27 से तिरसठ को भाग देने पर शेष 9 बचा। अब फिर हमने 9 से 27 को भाग दिया और हमें शेष के रूप में शून्य प्राप्त हो गया। अर्थात 9 वह अंतिम संख्या है जिससे भाग देने पर शेष शून्य आ जाता है। तो हम यहाँ पर यह समझेंगे कि 27 और तिरसठ का मस 9 होगा। यह विधि बड़ी संख्याओं के मस निकालने हेतु उपयुक्त है। बच्चों, आपने देखा कि महत्तम समापवर्तक कैसे निकाला जाता है। चलिए अब हम आपको ये बताते हैं कि लघुत्तम समापवर्त कैसे निकाला जाता है। आइए एक उदाहरण लेते हैं। बताइए, 6 और 8 के गुणज क्या है? 6 के गुणज हैं 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, इस तरह से आगे बढ़ते जाएंगे। इसी तरह 8 के गुणज क्या होंगे? 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64 और आगे बढ़ते जाएंगे। अब दोनों के सार गुणज हमें निकालने हैं। तो दोनों के सार गुणज क्या है? सार गुणज हैं 24 और 48, मतलब 6 के गुणज में भी 24 है और 8 के गुणज में भी 24 है। 6 के गुणज में भी 48 है और 8 के गुणज में भी 48 है। तो यहाँ पे सार गुणज हुआ 24 48। आगे भी होगा, लेकिन अभी हम दो ही संख्या पे बात करेंगे। अब इनमें से सबसे छोटा कौन है बताइए? 24 और 48 में छोटा कौन है? स्पष्ट है, छोटा 24 है। 24 जब हम निकाल लिए, जो सबसे छोटा सार गुणज है, तब हम कहते हैं कि 6 और 8 का सबसे छोटा गुणज या लघुत्तम समापवर्त, जिसको इंग्लिश में लोएस्ट कॉमन मल्टीपल कहते हैं, वो कितना है? 24 है। यानी 6 और 8 का लघुत्तम समापवर्त कितना निकला? 24।
यह वह छोटी से छोटी संख्या है जो दोनों का गुणज है। अतः हम कह सकते हैं कि दो या अधिक दी हुई संख्याओं का लघुत्तम समापवर्त इन संख्याओं के सार गुणजों में से सबसे छोटा गुणज होता है। आइए थोड़ा और समझते हैं। छह और पंद्रह का लसा निकालते हैं। लसा निकालने के लिए अभी हमने देखा क्या करना है, हम दोनों संख्याओं का गुणज निकालेंगे। तो यहाँ पे छह के गुणज क्या होंगे? छह के गुणज होंगे छः, बारह, अठारह, चौबीस, तीस, छत्तीस, बयालीस, अड़तालीस, चौवन, साठ। इसी तरह पंद्रह के गुणज क्या होंगे? पंद्रह, तीस, पैंतालीस, साठ, पचहत्तर, नब्बे, एक सौ पाँच, एक सौ बीस, एक सौ पैंतीस, एक सौ पचास। अब इन संख्याओं में से सार्वगुणज ढूंढेंगे तो हमें दो सार्वगुणज दिखाई दे रहे हैं, तीस और साठ। अब तीस और साठ निकल गए तो इनमें से सबसे छोटा गुणज कौन है? स्पष्ट है, तीस। तो छः और पंद्रह का लसा कितना होगा? तीस। ये है गुणज विधि। आइए कुछ अन्य विधियों से भी हम लसा निकालने का प्रयास करते हैं। आइए अब अभाज्य गुणनखंड विधि से लसा निकालते हैं। छह के अभाज्य गुणनखंड कौन कौन से होंगे? दो गुना तीन। इसी तरह पंद्रह के अभाज्य गुणनखंड तीन गुना पांच। अब यहां पे देखिए कौन कौन से अभाज्य गुणनखंड मिले। छह में दो और तीन है और पंद्रह के अभाज्य गुणनखंड कौन कौन है? तीन और पांच। तो कौन सी तीन संख्याएं यहां पे हम प्राप्त कर रहे हैं? दो, तीन और पांच। अब इन दो, तीन और पांच को हम गुना करेंगे तो इनका हमारा गुणनफल क्या होगा? इनका गुणनफल होगा दो तिया छः पचे तीस। इसलिए हम कह सकते हैं कि छः और पंद्रह का लसा तीस है। आइए अब विभाजन विधि से लसा निकालते हैं। हम यहाँ पर चौबीस और पंद्रह का लसा निकालेंगे। देखिए चौबीस और पंद्रह को कैसे भाग दे रहे हैं, आपको दिखाई दे रहा है। हमने पहले दो से भाग दिया, फिर दो से दिया, फिर दो से दिया, फिर तीन से दिया और अंत में पांच से दिया। अब कोई संख्या नहीं बची। तो अब लसा क्या होगा? जिन जिन संख्याओं से बारी बारी हमने भाग दिया उनका गुणनफल ही चौबीस और पंद्रह का लसा होगा। अर्थात चौबीस और पंद्रह का लसा क्या होगा? दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना पाँच बराबर कितना होगा? दो दूना चार दूना आठ तिया चौबीस पचे एक सौ बीस, यानी चौबीस और पंद्रह का लसा कितना हुआ? एक सौ बीस। समझ गए? चलिए बच्चों, हमने मसा और लसा निकालना सीख लिया। अब आइए समझते हैं कि इन दोनों में क्या संबंध है। क्या लसा और मसा में कोई संबंध भी है? आइए उदाहरण से समझते हैं।
दो संख्या 18 और चौवन को लीजिए। अब दोनों का मसा और लसा निकालते हैं। 18 और चौवन का मसा निकालेंगे तो कितना आएगा? 18 आएगा। 18 और चौवन का लसा निकालेंगे तो कितना आएगा? चौवन आएगा। हमने दो संख्या ली थी कौन कौन? 18 और चौवन। दोनों का गुणनफल निकालेंगे तो कितना आएगा? 18 गुना चौवन बराबर नौ सौ बहत्तर होगा। फिर हम दोनों संख्याओं के मसा और लसा का गुणनफल निकालेंगे तो मसा कितना था? 18 और लसा कितना था? चौवन। तो इन्हें भी गुना करने पे कितना आएगा? 18 गुना चौवन बराबर नौ सौ बहत्तर। मतलब आप देख रहे हैं कि जिन संख्याओं का हमने लसा और मसा निकाला उनका गुणनफल भी नौ सौ बहत्तर हुआ और मसा और लसा का भी गुणनफल नौ सौ बहत्तर हुआ। स्पष्ट है कि दोनों संख्याओं का गुणनफल दोनों संख्याओं के मसा और लसा के गुणनफल के बराबर होता है। अर्थात पहली संख्या गुना दूसरी संख्या बराबर संख्याओं का लसा गुना संख्याओं का मसा। आइए अब थोड़ा संख्याओं की विभाज्यता की जांच पर कुछ चर्चा कर लें। एक संख्या को दूसरी संख्या से भाग देने पर यदि शेष शून्य हो तो संख्या पूर्ण विभाजित होती है। बड़ी संख्याओं के लिए भाग विधि द्वारा विभाज्यता की जांच करने में अधिक समय लगता है, इसलिए आइए कुछ ऐसे नियमों से रूबरू होते हैं जो विभाज्यता की जांच को आसान बनाते हैं। आपने भाग देना सीखा है। आइए देखते हैं कि संख्याओं की स्थिति पे हम कैसे आसानी से पता कर लें कि कौन सी संख्या किस संख्या से पूर्ण विभाज्य होती है अथवा नहीं। तो सबसे पहले हम जिक्र करेंगे वैसी संख्याओं का जिनके इकाई का अंक शून्य, दो, चार, छः, आठ होता है। वैसी संख्याएं जिनके इकाई का अंक शून्य, दो, चार, छः अथवा आठ हो तो वे दो से पूर्णतः विभाजित होते हैं। जैसे दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह। देखिए इन संख्याओं में क्या है इकाई के स्थान पे दस में शून्य है, बारह में दो है, चौदह में चार है, सोलह में छः है और अठारह में आठ है। यानी इकाई के स्थान का अंक क्या है? शून्य, दो, चार, छः, आठ। तो ऐसी संख्याएं दो से पूर्णतः विभाजित होती हैं। अब आइए आगे बढ़ते हैं। वैसी संख्याएं जिनके अंकों का योग तीन से विभाज्य हो, वैसी संख्याएं जिनके अंकों का योग तीन से विभाज्य हो तो वे संख्याएं तीन से पूर्णतः विभाजित होती है। जैसे उनहत्तर, एक सौ तेईस। अब उनहत्तर में क्या है? अंकों का योग कितना हुआ?
उनहत्तर का छः और नौ दो अंक है, छः और नौ को जोड़ेंगे कितना आएगा? पंद्रह। तीन के पहाड़ा में पंद्रह है, तीन पचे पंद्रह, यानी उनहत्तर की संख्याओं में जो अंक हैं उनका योग तीन से विभाज्य है, तो यानी उनहत्तर भी तीन से विभाजित होगा। अब आगे बढ़ते हैं। यदि किसी संख्या के अंतिम दो अंक शून्य शून्य हो, मतलब संख्या के अंत में दो शून्य हो, या अंतिम दो अंकों से बनी संख्या चार से विभाज्य हो, तो वह संख्या चार से पूर्णतः विभाजित होगी। जैसे 524, 900, ये दो संख्याएं हैं, और भी संख्याएं हो सकती है, हम यहाँ पे दो ही संख्या उदाहरण के रूप में ले रहे हैं, 524 और 900। आप देखिए 524 में क्या देखना है हमें कि अंतिम दो अंक, मतलब 524 का अंतिम दो, दो अंक कौन है? 24, और 24 चार से विभाज्य है, यानी 524 भी चार से विभाज्य होगा। इसी तरह दूसरी संख्या हमने क्या लिया? 900। 900 का अंतिम दो संख्या कौन है? दो शून्य है। हमने शुरू में जिक्र किया कि जिन संख्याओं के अंत में दो अंक शून्य शून्य होंगे वो भी चार से पूरी तरह विभाजित होंगे। इसका मतलब है कि 900 भी चार से पूरी तरह विभाजित है। वे सभी संख्याएं जिनके इकाई का अंक शून्य या पाँच हो तो वे पाँच से पूर्णतः विभाजित होती है। जैसे 315, 315 का इकाई का अंक क्या है? पाँच है, यानी यह पाँच से विभाजित होगा। इसी तरह दूसरा उदाहरण ले 720, 720 में इकाई का अंक क्या है? शून्य है, तो यह भी पाँच से पूर्णतः विभाजित होगा। यानी जिनके इकाई का अंक शून्य या पाँच होगा वे पाँच से पूर्णतः विभाजित होंगे। वे सभी संख्याएं जो दो और तीन दोनों से विभाजित होती हो वे छह से पूर्णतः विभाजित होती हैं। ये हम बात कर रहे हैं छह से विभाज्यता की जांच की। वे सभी संख्याएं जो दो और तीन दोनों से विभाजित होती हैं वे छह से पूर्णतः विभाजित होती हैं। जैसे चौवन छियासठ, चौवन दो से पूरी पूरी तरह भाग लग जा रहा है और तीन से भी पूरी पूरी तरह भाग लग जा रहा है, इसलिए यह छह से भी विभाजित हो जाएगा। इसी तरह छियासठ, छियासठ भी दो से पूरी तरह विभाजित है और तीन से भी पूरी तरह विभाजित है, इसलिए यह छह से भी पूरी तरह विभाजित होगा। अब देखते हैं कि कैसी संख्याएं आठ से पूर्णतः विभाजित होती हैं। वे सभी संख्याएं जिनके अंतिम तीन अंक शून्य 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 हो, वे संख्याएँ जिनके अंतिम तीन अंक शून्य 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 हो, यानी अंतिम में जो तीन अंक होंगे वो तीन शून्य होंगे, या अंतिम तीन अंकों से बनी संख्या आठ से विभाज्य हो, यानी जो तीन अंक होंगे जो तीन शून्य से अलग होंगे तो उन तीनों संख्या से, तीनों अंकों से बनी संख्या आठ से विभाजित होंगी, तो संख्याएँ आठ से पूर्णतः विभाजित होती हैं। जैसे एक हज़ार और ग्यारह सौ चार। एक हज़ार को देखिए, एक हज़ार में अंतिम में कितना शून्य है? तीन शून्य है, इसलिए आठ से पूरी तरह विभाजित होगी। इसी तरह ग्यारह सौ चार, ग्यारह सौ चार में अंतिम तीन अंकों से बनी संख्या कौन सी है? एक सौ चार, और एक सौ चार आठ से पूर्णतः विभाजित है, इसलिए ग्यारह सौ चार भी आठ से पूर्णतः विभाजित होगा। वे सभी संख्याएँ जिनके अंकों का योग नौ से विभाज्य हो तो वे नौ से पूर्णतः विभाजित होती हैं। फिर मैं दोहराता हूं कि वे सभी संख्याएँ जिनके अंकों का योग नौ से विभाज्य हो तो वे नौ से पूर्णतः विभाजित होती हैं। जैसे 108, 108 में कौन कौन से अंक हैं? एक, शून्य और आठ। तीनों का योग निकालेंगे तो एक जोड़ शून्य जोड़ आठ बराबर कितना होगा? नौ, और नौ नौ से विभाज्य है, इसलिए 108 भी नौ से पूर्णतः विभाजित होगा। दूसरा उदाहरण 135 का लेते हैं। 135 के सभी अंकों को जोड़ेंगे कितना आएगा? एक जोड़ तीन जोड़ पाँच, मतलब एक जोड़ तीन चार और चार पाँच नौ, यहाँ भी नौ आ गया और नौ नौ से पूर्णतः विभाजित है, इसलिए 135 भी नौ से पूर्णतः विभाजित होगा। अब हम देखेंगे कि कैसी संख्याएँ 10 से पूर्णतः विभाजित होती हैं। वे सभी संख्याएँ जिनके इकाई का अंक शून्य हो तो वे संख्याएँ 10 से पूर्णतः विभाजित होती हैं। बहुत आसान है। जिन संख्याओं के इकाई के स्थान का अंक शून्य होता है वो सभी संख्याएँ 10 से पूर्णतः विभाजित होती हैं। जैसे 110, 270, यहाँ इकाई के स्थान का अंक क्या है? शून्य है। 110 का भी शून्य है और 270 का भी शून्य है, यानी ये संख्याएँ 10 से पूर्णतः विभाजित होंगी। अब आइए देखते हैं कि 11 से कौन-कौन सी संख्याएँ पूर्णतः विभाजित होती हैं। यदि किसी संख्या के सभी सम स्थान वाले अंकों का योग तथा विषम स्थान वाले अंकों का योग का अंतर शून्य हो या 11 से विभाज्य हो तो वह संख्या 11 से पूर्णतः विभाजित होती है, जैसे 308 और 1331। आप इसे हल कर कर देख सकते हैं। देखिए 1331 का उदाहरण लेते हैं। यहाँ पे विषम स्थान वाले अंक कौन-कौन हैं? एक और तीन। अब एक और तीन का योग कितना हुआ? चार। उसी तरह सम स्थान वाले अंकों का योग कितना होगा? तीन जोड़ एक चार। अब चार घटाओ चार कितना हो गया? शून्य। यानी सम स्थान वाले अंकों का योग और विषम स्थान वाले अंकों का योग का अंतर कितना हो गया? शून्य। यानी तेरह सौ इकतीस ग्यारह से पूर्णतः विभाजित होती है। क्लियर है? स्पष्ट है? Thank you.
इस प्रसारण से संबंधित सुझाव, अपने प्रश्न इत्यादि आप हमें J C E R T R G at the rate Gmail dot com तथा टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य पाँच सात दो आठ पाँच आठ पाँच पर संपर्क कर सकते हैं।